नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Patna के इस रूट से दौड़ेगी Vande Bharat train. Bihar board inter परीक्षा के पहले दिन इतने नकलची हुए निष्कासित। फर्जी शिक्षकों की दूसरी लिस्ट के तहत इतने अध्यापकों पर FIR दर्ज कराने का आदेश। Patna Metro का इतना फीसदी काम हुआ पूरा। इंडिया न्यूजीलैंड सीरीज जीत पर हार्दिक पांड्या ने कही दिल जीतने वाली बात। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Patna के इस रूट से दौड़ेगी Vande bharat train. बता दें कि बहुत जल्द ही Bihar की राजधानी Patna से भी Vande bharat train का परिचालन शुरू होने वाला है। बता दें कि यह ट्रेन Patna से हावड़ा के रूट पर चलेगी। मालूम हो कि Bihar को अब दो दो Vande bharat train की सौगात मिली है, जिनमें से एक ट्रेन Patna से हावड़ा रूट पर चलेगी तो वहीं दूसरी ट्रेन वाराणसी से गया के रास्ते भी हावड़ा जाने वाली रूट पर ही चलेगी। इसके लिए रेलवे बोर्ड Bihar की ओर से पूरी तैयारियां कर ली गई है। जानकारी के लिए बता दें कि अभी पूरे देश में कुल आठ Vande bharat एक्सप्रेस ट्रेन का परिचालन किया जाता है, जिसमें से हावड़ा से जलपाईगुड़ी के बीच चलने वाली Vande bharat train Bihar से ही होकर गुजरती है, जिसका कटिहार जिले के बारसोई स्टेशन पर ठहराव है। Bihar Board इंटर परीक्षा के पहले दिन इतने नकलची हुए निष्कासित। बीते दिन Bihar विद्यालय परीक्षा समिति के इंटरमीडिएट की परीक्षा का पहला दिन था, जिसमें पूरे राज्य से कुल अड़सठ नकलची परीक्षार्थियों को निष्कासित कर दिया गया है। बता दें कि कदाचार के आरोप में जिस जिले में सबसे ज्यादा परीक्षार्थियों को निष्कासित किया गया है उसमें सीतामढ़ी शामिल है, जहां से कुल नौ बच्चों को निष्कासित किया गया है। वहीं दूसरे नंबर पर सिवान आठ परीक्षार्थियों के साथ, तीसरे नंबर पर नवादा, नालंदा और भागलपुर छह परीक्षार्थियों के साथ शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीते दिन पहली पाली में गणित परीक्षा आयोजित की गई थी, तो वहीं दूसरी पाली में कला संकाय के विद्यार्थियों के लिए हिंदी विषय की परीक्षा आयोजित की गई थी। फरवरी की इस तारीख को पेश होगा Bihar का बजट। बीते दिन वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के द्वारा देश का बजट पेश कर दिया गया है। वहीं अब Bihar के लोगों की नजर Bihar Budget पर बना हुआ है। बता दें कि Bihar विधानसभा के द्वारा Bihar Budget पेश करने को लेकर कार्यक्रम जारी कर दिया गया है, जिसके अनुसार Bihar Budget सत्र की शुरुआत सत्ताईस फरवरी से होगी, जो कि पाँच अप्रैल तक चलेगी। Bihar Budget सत्र के पहले दिन यानी कि सत्ताईस फरवरी को राज्यपाल फागू चौहान का अभिभाषण चलेगा, तो वहीं दूसरे दिन यानी कि अट्ठाईस फरवरी को Bihar के वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी के द्वारा राज्य का वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस का बजट पेश किया जाएगा। बता दें कि 27 फरवरी से 5 अप्रैल तक 22 दिनों के लिए हो रहे इस बजट सत्र में होली, रामनवमी जैसे त्योहारों को लेकर कुल 16 दिन अवकाश रहेंगे। 20 साल बाद इतने तारीख से होगा Ara में Sampoorna Kranti train का ठहराव। रेल मंत्रालय के द्वारा आदेश जारी कर यह जानकारी दे दी गई है कि 20 साल बाद अब 3 फरवरी से राजेंद्र नगर से नई दिल्ली जाने वाली संपूर्ण क्रांति एक्सप्रेस का ठहराव Ara जंक्शन पर भी होगा। बता दें कि इस ट्रेन को दिल्ली जाने वाली ट्रेन में सबसे अच्छी ट्रेन मानी जाती है। मालूम हो कि इससे पहले इस ट्रेन के Ara में ठहराव को लेकर लोगों के द्वारा कई बार मांग भी की जा चुकी है। साथ ही जिले के प्रतिनिधियों के द्वारा डीआरएम से लेकर मंत्रालय तक को भी पत्र लिखा जा चुका है, लेकिन इनकी मांगों को ध्यान में नहीं रखा गया। हालांकि अब मंत्रालय की नजर लोगों की मांग पर पड़ी और यह निश्चय किया गया है कि छह महीने के लिए प्रायोगिक तौर पर इसका ठहराव Ara जंक्शन पर भी होगा।
फर्जी शिक्षकों की दूसरी लिस्ट के तहत इतने अध्यापकों पर FIR दर्ज कराने का आदेश। शिक्षा विभाग के द्वारा Bihar के गोपालगंज जिले में फर्जी शिक्षकों को लेकर दूसरी लिस्ट जारी की गई, जिसमें तिरसठ शिक्षकों के नाम शामिल है। बता दें कि ये सभी तिरसठ शिक्षक फर्जी तरीके से पंचायत और प्रखंड शिक्षक नियोजन इकाइयों से सेटिंग कर बहाली करवाने में से हैं, जिसके बाद इन फर्जी शिक्षकों के खिलाफ गोपालगंज के डीएम डॉक्टर नवल किशोर चौधरी के द्वारा FIR दर्ज कराते हुए कार्रवाई करने का आदेश दिया गया है। जिसके बाद शिक्षा विभाग के स्थापना के डीपीओ जमालुद्दीन ने बीते दिन बुधवार को संबंधित नियोजन इकाइयों को प्राथमिकी दर्ज कराने के लिए रिपोर्ट भेजी है। बता दें कि इन सभी फर्जी शिक्षकों के खिलाफ पांच फरवरी तक प्राथमिकी दर्ज कर दी जाएगी। Patna Metro का इतना फीसदी काम हुआ पूरा। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के द्वारा बीते दिन पेश किए गए बजट के बाद यह उम्मीद की जा रही है कि अब Patna Metro के निर्माण कार्य की रफ्तार बढ़ सकती है। बता दें कि देश भर में चल रहे मेट्रो प्रोजेक्ट के लिए पिछले बजट की तुलना में तीन हजार आठ सौ नवासी करोड़ अधिक राशि का प्रावधान किया गया है, जिसका फायदा Patna Metro को भी मिल सकता है। जानकारी के लिए बता दें कि पेश हुए बजट से Patna Metro के निर्माण कार्य में न सिर्फ तेजी आएगी बल्कि समय पर यानी कि दो हजार सत्ताईस तक निर्माण कार्य पूरा होने की भी संभावना जताई जा रही है। मालूम हो कि केंद्र सरकार के द्वारा वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए देश भर में हो रहे मेट्रो के कामों के लिए कुल 19,518 करोड़ रुपए के बजट का प्रावधान किया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि फिलहाल Patna में मेट्रो का काम 35% तक पूरा किया जा चुका है। Bihar की यातायात व्यवस्था में ऐसे होगा सुधार। Bihar में जल्द ही यातायात व्यवस्था में सुधार होने वाला है। बता दें कि परिवहन विभाग की राज्य परिवहन आयुक्त सीमा त्रिपाठी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार अब राज्य के हर जिले में बीपीएससी से पास तिरासी मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर यानी कि एमवीआई को सात फरवरी तक मुख्यालय में योगदान देना है, जिसके बाद राज्य में कुल एक सौ बारह एमवीआई हो जाएंगे। मालूम हो कि अभी Bihar में एक एक एमवीआई को दो से तीन जिलों का प्रभार दिया गया है। बता दें कि परिवहन विभाग की अधिसूचना के अनुसार सभी नवनियुक्त एमवीआई की प्रोबेशनरी अवधि दो वर्षों की होगी और उनकी आपसी वरीयता Bihar लोक सेवा आयोग द्वारा निर्धारित संयुक्त मेधा संख्या के अनुसार होगी। इसके साथ ही अगर अभ्यर्थियों द्वारा समर्पित शैक्षणिक प्रमाण पत्र एवं अन्य प्रमाण पत्रों को संबंधित बोर्ड व संस्था से सत्यापन और चरित्र का पहले से दिए गए सत्यापन में यदि कोई गलत रिपोर्ट प्राप्त होती है तब संबंधित एमवीआई की सेवा को लेकर तत्काल प्रभाव से रद्द कर दिया जाएगा और नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। निलंबित IPS Rakesh Dubey के खिलाफ समन जारी। तत्कालीन भोजपुर एसपी राकेश कुमार दुबे के खिलाफ बालू के अवैध खनन मामले को लेकर ईडी कार्यालय के द्वारा ईसीआईआर रिपोर्ट दर्ज कर लिया गया है और साथ ही इनके खिलाफ इस मामले को लेकर ईडी के सहायक निदेशक राजीव रंजन के द्वारा समन भी जारी किया गया है, जिसके बाद अब इस मामले की जांच पीएमएलए के द्वारा की जाएगी। बता दें कि जारी किए गए समन के तहत निलंबित IPS Rakesh Dubey को दो सप्ताह के अंदर पूछताछ के लिए कार्यालय में पेश होने का आदेश दिया गया है। हालांकि अब तक ईडी के द्वारा पूछताछ की तारीखों का खुलासा नहीं किया गया है। मालूम हो कि निलंबित IPS Rakesh Dubey के खिलाफ यह आरोप लगाया गया है कि उन्होंने बालू के अवैध खनन में गाढ़ी कमाई की है। इसी को लेकर कई दिनों से जांच पड़ताल चल रही थी और इसकी जांच करने का जिम्मा राज्य सरकार के द्वारा आर्थिक अपराध इकाई को दिया गया था।
RJD विधायक Sudhakar singh के घर में हुई चोरी। नीतीश सरकार के पूर्व कृषि मंत्री और RJD विधायक Sudhakar singh को, जो पिछले काफी दिनों से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर विवादास्पद टिप्पणी को लेकर काफी चर्चा में बने हुए थे, उनके घर चोरी हो गई है। बता दें कि उनके घर Patna के वीरचंद पटेल चौदह बटा तीन एमएलए फ्लैट पर यह चोरी बीती रात यानी कि बुधवार की रात को की गई है। मिली जानकारी के अनुसार उनके घर से चोरों के द्वारा कई सामानों की चोरी की गई है, जिसमें कुछ जरूरी कागजात और अन्य सामान शामिल है। वहीं यह भी कहा जा रहा है कि जब चोरों ने इस चोरी की घटना को अंजाम दिया था उस समय घर में ताला बंद था। हालांकि अब तक इस मामले पर Sudhakar singh के द्वारा कोई बयान नहीं दिया गया है। नीतीश के मंत्री ने उपेंद्र कुशवाहा के झुंझुना वाले बयान को लेकर किया सवाल। JDU संसदीय बोर्ड के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा के द्वारा नीतीश कुमार के खिलाफ कहते हुए पाया गया था कि उन्हें नीतीश कुमार ने झुंझुना दे दिया है, जिसके बाद अब उनके द्वारा दिए गए इस बयान को लेकर बिहार सरकार में ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार ने JDU प्रदेश मुख्यालय में आयोजित जन सुनवाई के बाद पत्रकारों से बातचीत करते हुए उनसे सवाल पूछते हुए कहा कि अगर उन्हें जो पद दिया गया है वो झुंझुना है तो उन्हें देश में कौन सा पद देना चाहिए जो उनके लायक है और जो वह पाना चाहते हैं। उन्हें पार्टी में जो पद दिया गया है अगर वो पद और सम्मान पाकर कोई व्यक्ति उपेक्षित है तो जो लोग शुरू से इस पार्टी के लिए काम कर रहे हैं उन नेताओं को उनके हिसाब से कौन सा पद देना चाहिए यह उनको ही बताना चाहिए। मांझी का 12 फरवरी से गरीब संपर्क यात्रा। Bihar में इन दिनों यात्राओं का दौर चल रहा है। एक तरफ जहां मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपनी समाधान यात्रा में लगे हुए हैं, तो वहीं दूसरी ओर पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी भी 12 फरवरी से अपनी यात्रा का शुरुआत करने वाले हैं। बता दें कि इस यात्रा का नाम उन्होंने गरीब संपर्क यात्रा रखा है, जो कि 12 फरवरी से 22 फरवरी तक चलेगी। मालूम हो कि इस बात की जानकारी हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा सेकुलर पार्टी के संस्थापक व पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के द्वारा ही प्रेस वार्ता में दी गई है। इस यात्रा के दौरान वे नवादा, जहानाबाद, अरवल और गया में जाकर जन संबोधित करेंगे। इसके बाद वे Bihar की राजधानी Patna में भी जनसभा को संबोधित करेंगे। Patna में जनसभा को संबोधित करने की तारीख 26 फरवरी को निर्धारित की गई है। बिहार कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा का तीसरा चरण इस दिन से। बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी की भारत जोड़ो यात्रा के तीसरे चरण की शुरुआत सीतामढ़ी से होगी, जो कि Patna आकर ठहरेगी। बता दें कि बिहार कांग्रेस के मीडिया विभाग के चेयरमैन राजेश राठौर के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस यात्रा की शुरुआत 4 फरवरी से हो रही है, जो कि सीतामढ़ी से शुरू होकर शिवहर, पूर्वी चंपारण, मुजफ्फरपुर होते हुए वैशाली से Patna आकर रुक जाएगी। मालूम हो कि बिहार कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा के तीसरे चरण में बिहार कांग्रेस प्रभारी भक्त चरणदास, विधानमंडल में दल के नेता अजीत शर्मा, विधान परिषद में दल के नेता डॉक्टर मदन मोहन झा, सेवादल, युवा कांग्रेस एनएसयूआई सहित राष्ट्रीय व प्रदेश सहित जिलों से सभी बड़ी संख्या में नेतागण और सभी प्रकोष्ठों के कांग्रेस जन शामिल होंगे।
प्रशांत किशोर ने केंद्र सरकार की योजना पर दिया बड़ा बयान। राजनीति रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने अपनी जनसुराज पदयात्रा के दौरान गोपालगंज में पत्रकार से बातचीत करते हुए केंद्र सरकार के द्वारा चलाई जा रही योजनाओं पर बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि मौजूदा समय में सरकार की दो योजनाएं चल रही है, जिनमें से एक प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना भी है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना में भाजपा के ज्यादातर विधायक भी भ्रष्टाचार में शामिल है। आज प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना ने Bihar के हर जिले में अनाज माफियाओं को पैदा कर दिया है। Bihar में किसी को योजना के तहत पांच किलो अनाज नहीं मिल रहा है। इंडिया न्यूजीलैंड सीरीज जीत पर हार्दिक पांड्या ने कही दिल जीतने वाली बात। बीते दिन भारत और न्यूजीलैंड के बीच खेले गए टी ट्वेंटी सीरीज के तीसरे और आखिरी मुकाबले में भारतीय टीम ने एक सौ अड़सठ रनों से जीत हासिल कर सीरीज अपने नाम कर ली, जिसके बाद शुभमन गिल को उनकी नाबाद एक सौ छब्बीस रनों की पारी के लिए प्लेयर ऑफ the match चुना गया। वहीं कप्तान हार्दिक पांड्या को प्लेयर ऑफ the series चुना गया है। वहीं इस जीत के बाद हार्दिक पांड्या के द्वारा दिल जीतने वाली बात कह दी गई है। उन्होंने कहा कि हम वह अपनी शर्तों पर ही मैच खेलना पसंद करते हैं और अगर वह अपने इस फैसले के कारण नीचे भी जाते हैं तो उन्हें उसका अफसोस नहीं होता, क्योंकि वह यह बात जानते हैं कि जो भी हुआ है वह उनके लिए फैसले के कारण हुआ है। इसके साथ ही उन्होंने प्लेयर ऑफ the series का खिताब साथी खिलाड़ी और सपोर्ट स्टाफ के नाम किया और कहा कि कई लोग हैं जिन्होंने शानदार प्रदर्शन किया है। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी गुरुवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी कर दिए गए, जिसके बाद राजधानी Patna में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, अखिलेश यादव, उमेश ऋषिदेव, प्रिंस कुमार मैश, कन्हैया कुमार, मृत्युंजय कुमार, शंकर मुखिया, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा, बाबूलाल मरांडी, अनवर करीम खान, मुटु रंगीला, कुमारी संजना, मोहम्मद मासूम अनवर, राजीव कुमार, भान प्रकाश मौर्य। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार Bihar में फर्जी शिक्षकों को पकड़ने के लिए सरकार की ओर से क्या क्या कदम उठाए जाने चाहिए? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।